Hello everyone, welcome to our YouTube channel JRFAdda. सबसे पहले तो आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं एमपी सेट एग्जाम के बारे में। हाल ही में एमपी सेट एग्जाम की डेट आपकी आ चुकी है, तो ये आपके लिए बेस्ट मौका है दोस्तों, जिनका नेट नहीं हुआ है या जो असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं बिना नेट क्वालिफाई किए, तो ये नेट का एक विकल्प के रूप में आपके सामने आ चुका है, जो कि बहुत अच्छा चांस है। आप सबको जी जान से इसके लिए तैयारी करनी चाहिए। अब तैयारी करनी कैसे है, क्या इसका एग्जाम पैटर्न होगा, क्या इसका सिलेबस है, कौन सी बुक्स एंड रिसोर्सेज आपको पढ़नी है, परीक्षा कब होगी, एग्जाम पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है, इन सब के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो आ, शुरू करते हैं आज एमपी सेट एग्जाम के बारे में, यानी कि जो सेट एग्जाम आपका होने वाला है, तो ये सारी की सारी विस्तृत जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने वाला हूं। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो सेट एग्जाम है इसकी डेट कब है आपकी, यानी इसकी डेट आपकी आई है दोस्तों 9 तारीख को, यानी 9 अप्रैल को आपका ये एग्जाम है, ये शेड्यूल ऑलरेडी हो चुका है। 2 से 3 दिन पहले ही जो एमपी सेट एग्जाम की डेट आपकी आई है, तो 9 तारीख को आपका ये एग्जाम होने वाला है। तो आपके पास में अभी ऑलमोस्ट थ्री टू फोर मंथ है गाइस, है ना, ऑलमोस्ट आपके पास में तीन साढ़े तीन महीने हैं और इसमें आप अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। अब वो कर कैसे सकते हैं ये आपको मैं बताता हूँ, क्योंकि नेट और सेट का सिलेबस है ऑलमोस्ट आपका सेम रहने वाला है, वो अभी आपको बताऊंगा अभी। तो उस सिलेबस को आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, तो बस आपको थोड़ा सा रिवीजन करना है और इस एग्जाम को क्वालिफाई करना है। तो सबसे पहले तो जो एग्जाम आपका होने वाला है वो आपका 9 अप्रैल को एग्जाम है, वो सेट का होगा आपका। उसके बाद में दोस्तों मैं बात करूं कि सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न की हम बात करें, है ना, कि इसका भाई पाठ्यक्रम क्या है, तो पाठ्यक्रम दोस्तों वही है, नेट वाला ही पाठ्यक्रम है। आपके दो पेपर होंगे। फर्स्ट पेपर जो आपका जनरल अवेयरनेस का, जो कि नेट में भी आपका जनरल अवेयरनेस का ही पेपर होता है, जो जनरल पेपर होता है, जिसमें आपके people development, environment, higher education और जो आपके teaching aptitude, research aptitude, ICT, maths, DI, ये सब आपका आता है, क्योंकि जनरल अवेयरनेस का पेपर है, थोड़ा बहुत करंट अफेयर उसमें आएगा। इसमें 50 क्वेश्चन रहेंगे और 60 मिनट का आपका ये एग्जाम रहेगा। इसी तरह से आपका दूसरा जो पेपर होगा वो सब्जेक्ट का पेपर होगा, और अभी मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं जिनसे एमपी सेट एग्जाम है वो आपका होता है। तो अगर मैं 2018 की नोटिफिकेशन की बात करूं दोस्तों, तो उसमें टोटल 19 सब्जेक्ट, 19 सब्जेक्ट हैं जो इंक्लूड थे। अभी आपका डिटेल नोटिफिकेशन आना बाकी है, तो जैसे ही आएगा तो आपको पता लगेगा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं जो उसमें इंक्लूड किए जाएंगे। ये जो पेपर 2 होगा आपका, ये आपका 100 क्वेश्चन होंगे और आपका 120 मिनट का ये पेपर होगा। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की मैं बात करूं तो वही आपके 150 क्वेश्चन, 150 क्वेश्चन है जो आपके इसमें क्या है होने वाले हैं। 150 क्वेश्चन रहेंगे और टोटल आपका 300 मार्क्स का ये आपका पेपर होगा।
अब बात करते हैं कि 300 में से आपको नंबर कितने लाने हैं। तो दोस्तों हम अगर सब्जेक्ट की मैंने बताया कि 19 सब्जेक्ट हैं, मैं अभी आपको सब्जेक्ट की लिस्ट दिखा दूंगा जो पुराना नोटिफिकेशन है उससे, तो हम देख लेंगे कि कौन-कौन से सब्जेक्ट इसमें आते हैं। उसके बाद में मैं बात करूं पासिंग मार्क की, कि आपको पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए, ठीक है, पासिंग मार्क्स। तो देखो अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं दोस्तों तो आपको 40% चाहिए दोनों पेपर्स में। ऐसा नहीं कि एक में लाना है, पेपर वन प्लस पेपर टू दोनों में मिला के आपको कितने नंबर लाने पड़ेंगे, आपको 40% लाना पड़ेगा। अगर मैं रिजर्व कैटेगरी की बात करूं तो दोनों पेपर में मिला के आपको 35% मार्क्स हैं जो स्कोर करने हैं इस एग्जाम के पास करने के लिए। मेरिट जो बनेगी वो अलग से बनेगी, ये पासिंग मार्क्स मैंने बताए हैं। अगर आपका सिलेक्शन लेना है दोस्तों तो टारगेट करके चलो कि 60% प्लस आपके मार्क्स आने चाहिए दोनों पेपर में, तब जाके आपका नेट जो सेट है वो क्वालिफाई होगा। इसके अलावा मैं बात करूं कि कितने परसेंट स्टूडेंट को पास किया जाएगा, जैसे नेट का अपना एक क्राइटेरिया है कि 6% स्टूडेंट को पास किया जाता है, वैसे ही ये जो सेट एग्जाम है इसमें आपके 6% स्टूडेंट है, जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट होंगे उनमें से 6% स्टूडेंट को यहाँ पे क्या किया जाएगा, पास किया जाएगा। इसके अलावा कौन-कौन से सब्जेक्ट में एग्जाम होगा उसकी लिस्ट एक बार मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। तो उसकी लिस्ट की मैं बात करूं तो देखो ये आपके क्या है 19 सब्जेक्ट हैं जिनमें आपका सेट एग्जाम होता है। आपको शायद ये दिख नहीं रहा होगा, मैं आपको बोल के बता देता हूं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं। तो देखो एक तो है केमिकल साइंस पहला, दूसरा है आपका कॉमर्स, तीसरा है defence and strategic studies, fourth आपका इकोनॉमिक्स, फिफ्थ है English, six geography, seventh Hindi, eighth इतिहास, नाइन्थ होम साइंस, टेंथ है लॉ, इलेवेंथ है लाइफ साइंस, ट्वेल्थ है मैथमेटिकल साइंस, थर्टीन है आपका संगीत यानी म्यूजिक, फोर्टीन है आपका दर्शन शास्त्र, फिफ्टीन है आपका फिजिकल साइंस, सिक्सटीन है आपका पॉलिटिकल साइंस, सेवनटीन संस्कृत है, एटीन समाजशास्त्र है और नाइनटीन आपका क्या है, उर्दू है। तो टोटल नाइनटीन सब्जेक्ट हैं जिनमें आपका एमपी सेट एग्जाम है वो होने वाला है। तो आपका जो भी सब्जेक्ट है एक बार आप देख लो, चेक कर लो, मेन सब्जेक्ट ऑलमोस्ट इसमें सारे के सारे आपके इंक्लूड किए गए हैं दोस्तों। इसके अलावा देखो कोई भी आपको जानकारी लेनी हो एमपी सेट के बारे में तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं और आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करो, JRFAdda ऐप को सब्सक्राइब करो आप दोस्तों, क्योंकि ये आपके लिए क्या है, वन स्टॉप सॉल्यूशन है फॉर द सेट प्रिपरेशन, है ना। यहाँ पे डेडिकेटेड आपकी क्लासेस होने वाली हैं रेगुलर बेसिस पे, जहां पे आपको प्रैक्टिस सेट मैं आपको करवाऊंगा एमपी सेट एग्जाम के जितने भी पुराने पेपर आपके आए हैं, प्रैक्टिस सेट हम करने वाले हैं एमपी सेट के। और इसके अलावा दो अदर स्टेट के भी हैं, जैसे वेस्ट बंगाल सेट का एग्जाम आ चुका है आपका, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों <clears throat> जेके सेट का भी एग्जाम आपका होने वाला है, ठीक है। तो जितने भी राजस्थान सेट का एग्जाम भी आपका होने वाला है, तो जितने भी सेट के एग्जाम होने वाले हैं उन सब की तैयारी आपको इस चैनल पे करवाई जाएगी। तो सब लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर कीजिए। इसके अलावा दोस्तों आप JRFAdda ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि JRFAdda पे आपको डेली बेसिस पे फ्री क्विजेस, टेस्ट सीरीज, है ना, फ्री क्विज आपको मिलेंगी। वहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज भी मिल रही है। अगर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं पेपर टू के लिए, पेपर वन के लिए, तो आपको टेस्ट सीरीज में मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें आपको JRFAdda ऐप पे मिलेगी। तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम राजस्थान सेट के बारे में डिटेल से बात करेंगे कि राजस्थान सेट का क्या पैटर्न आपका रहने वाला है। Thank you so much, take care, bye bye and keep smiling, keep learning.